अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel. मैं हूं इकरा और आप देख रहे हैं Iqra's cooking corner. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि विदाउट इलेक्ट्रिक बीटर आप किस तरह से घर पे टी केक बना सकते हैं। तो चलें इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। वीडियो को मुकम्मल वॉच कीजिएगा। तो ये देखें, सबसे पहले हमने ले लेना है एक ब्लेंडर का जग। ये तो तकरीबन हर घर में मौजूद होता है। तो सबसे पहले इसके अंदर हमने ऐड करना है अंडों को। यहाँ पे हम दो अंडों से केक तैयार कर रहे हैं। हाफ़ कप इसमें लेनी है हमने चीनी। यहाँ पे पिसी हुई चीनी लेना ज़रूरी नहीं है क्योंकि इसको हमने ब्लेंड करना है। तो ये देखिए, इसमें अब मैं ऐड कर रही हूँ वन फोर्थ कप ऑयल। इन तीनों चीज़ों को ऐड करके हमने ब्लेंड कर लेना है। आपने इसको पूरा एक मिनट तक ब्लेंड करना है। तो ये देखें, अच्छी तरह से ब्लेंड हो चुका है। अब हम इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। अब हमने जितना इसमें ऐड किया था ऑयल का, उतना ही हमने ऐड करना है दूध। दूध जो है ये रूम टेम्परेचर है, वो भी इस जग में डाल के निकाल लेंगे ताकि इसके अंदर जो थोड़ा सा बैटर लगा हुआ रह गया था मिक्सचर, वो भी साफ़ हो जाए। थोड़ा सा हमने ऐड किया है वनीला एसेंस, दो से तीन ड्रॉप्स हमने ऐड किए हैं। अब हमने ले लेना है मैदा। एक कप से हमने टू टेबलस्पून मैदा निकाल लेना है। इतना हमने लेना है, फुल भर के नहीं लेना। वन टीस्पून इसके अंदर ऐड कर लिया है बेकिंग पाउडर। अब इन दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से छान लेंगे। छाने बगैर कभी भी आपने मैदा यूज़ नहीं करना। तो यहाँ पे एक स्पैचुला की मदद से हम इसको टर्न और फोल्ड की सूरत में मिक्स कर लेंगे। ये बहुत ही इजी वे में आपको मैं रेसिपी बता रही हूँ। इस तरह से आप टी केक घर पे इजीली बना सकते हैं। बाज़ार से महंगा टी केक लेने की निस्बत आप घर में बनाएं तो बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट आता है। ना आपको इसके लिए oven की ज़रूरत है, ना ही इलेक्ट्रिक beater. अगर ये दोनों चीज़ें आपके पास नहीं हैं तो फिर भी आप ये केक इजीली घर पे बना सकते हैं। तो बाज़ार जैसा केक बनाने के लिए हमने थोड़ा सा इसके अंदर ऐड कर लिया है food colour. Yellow food colour add कर लेंगे। तो ये देखें, बैटर का कलर जो है वो भी येलो हो चुका है। इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए बैटर की। अब हमने एक मोल्ड ले लेना है। तो ये जो है मेरे पास एट इंच का मोल्ड है। इसके अंदर हमने पूरा बैटर ऐड कर लेना है। पतीला जो है वो हमने पहले से प्री हीट होने के लिए रखा हुआ है मीडियम फ्लेम पे। जब भी आपने कोई केक बनाना हो तो पहले आपने पतीले को प्री हीट होने के लिए रखना है, साथ ही आपने इस बैटर के लिए तैयारी शुरू कर देनी है। तो एक से दो दफ़ा हमने इसको टैप किया है। अब हम इसको बेक कर लेंगे। तो ये देखें, ट्वेंटी फाइव मिनट के अंदर जो है अच्छी तरह से ये बेक हो चुका है।
जैसे ही थोड़ा सा ठंडा होगा तो हमने इसके मोल्ड में से निकाल लेना है। किसी नाइफ़ से साइड्स को अलग कर लेंगे। जो वनीला स्पंज होता है ये साइडों से ख़ुद ही थोड़ा सा सेपरेट हो जाता है इजीली। तो ये आप देखिए कितना ज़बरदस्त केक जो है बन के तैयार हुआ है। अब हम इसका बटर पेपर जो है उसको रिमूव कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं मेरे हाथ में केक जो है वो कितना Soft आप फील हो रहा है। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। बेकिंग जो है वो आप पतीले में करें या ओवन में करें, कुछ चीज़ों को आपने माइंड में रखना होता है। जैसे कि सबसे पहले एक टिप ये है कि कोई भी चीज़ जो इसमें हम यूज़ कर रहे हैं वो फ्रिज में रखी हुई ना हो, हर चीज़ जो है वो रूम टेम्परेचर हो। कुछ रेसिपीज़ ऐसी होती हैं जिसमें हमने हॉट मिल्क या हॉट वाटर यूज़ करना होता है, अदरवाइज़ जो है ये रूम टेम्परेचर हर चीज़ होनी चाहिए। अंडे अगर आपके फ्रिज में पड़े हैं तो उनको निकाल के बाहर रख लें, जैसे ही वो रूम टेम्परेचर पे आएँ तो उनको फिर यूज़ करें। ठंडी चीज़ें ऐड करेंगे तो आपका बैटर ख़राब होगा, बैटर ख़राब होगा तो आपका केक भी नहीं बनेगा। तो ये देखें इसके कितने ज़बरदस्त से हमने Soft से पीसीस काट लिए हैं। ये देखें मैं आपको फ़ोल्ड करके दिखा रही हूँ, इसको प्रेस करके छोड़ेंगे तो वो फिर अपनी असल सूरत में आ जाएगा। तो ये निशानी होती है अच्छी बेकिंग की। अच्छा ये जो है केक हमारा फूल के तैयार हुआ है। मेजरमेंट जो है वो बिल्कुल एग्जैक्ट होनी चाहिए। अगर आपको इस केक की रेसिपी पसंद आई है तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। मैं मिलूँगी आपको नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thank you for watching.